Good morning students, कैसे हैं आप लोग? How you, hope you are well. तो सभी बच्चे क्लास में आ जाएं। आज क्लास आपकी लाइव हो चुकी है, थोड़ा जल्दी हो चुकी है 9 ए एम पे, तो no problem, we are just going to have this amazing session. तो सभी बच्चे क्लास को ज्वाइन करें और लाइव आ जाएं। आज बेसिकली हम क्वेश्चंस देखने वाले उन्हीं क्वेश्चंस के आगे जो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। तो आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन अगर इसमें देखें तो क्या है, persona, tone and voice reflect in recent criticism. तो, अ, जी श्याम सुंदर, वेरी गुड मॉर्निंग। तो बच्चों बताओ मुझे इसमें हम क्या आंसर करेंगे, how we would be making answers in this. तो क्या आंसर हमारा होगा? क्लास विजिबल है, ऑडिबल है सबको? तो देखो क्या कहते हैं, persona, tone and voice reflect the recent criticism. भाई अगर हम बात करें किसी के टोन की, वॉइस की, रिफ्लेक्ट की, पर्सोना की, पर्सनैलिटी की, तो ऑब्वियसली ये उस पर्सन के कैरेक्टराइजेशन को दिखाएगी, यानी the tendency to highlight characterisation. भाई अगर मैं कहूँ कि टेंडेंसी टू डिसरिगार्ड प्लॉट, ये कोई बात नहीं है। Tendency to infuse music, music के लिए ये चीज नहीं है। Tendency to think of all, बल्कि इसका आंसर ए बनेगा, यानी कि टेंडेंसी टू हाईलाइट कैरेक्टराइजेशन। इससे हमें उस कैरेक्टर के बारे में पता चलता है and we get to know what this character is just telling, right. ठीक है, नीरू, नेहा, श्यामवीर, तो आंसर हमारा 1 बन जाएगा। अब जरा इस क्वेश्चन को चेक करो, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। वो कहता है कि रिप्लेस the clause, वो क्लॉज की बात कर रहा है यहाँ पे, किसकी बात कर रहा है? क्लॉज की बात कर रहा है। Replace the clause underlined in the sentence below with a suitable phrase. एक सुटेबल फ्रेज उसे चाहिए beginning with the words in bracket given below. कहां पे उसने चेंज किया? When Prabha lose her vision, है ना, when Prabha lose her vision she had to stop attending school. तो बताओ बच्चों क्या होना चाहिए? At the loss, losing, lost या फिर the loss, क्या होना चाहिए? अब अगर मैं इस सेंटेंस में देखूं तो यहां पे क्या है, she had to stop, तो हैड टू स्टॉप ये एक्शन बाद का है, मतलब उसे छोड़ना पड़ा स्कूल को।
है ना। और पहले में शी व्हेन प्रभा लूज, तो लूज का मीन्स यहाँ पे क्या, लूज की बजाय यहाँ पे ये गलत है, लोस्ट आएगा। तो क्या होना चाहिए, लोस्ट हर विजन। एग्जैक्टली बच्चों यहाँ पे सी बनेगा हमारा, करेक्ट बात है। तो ये आंसर हमारा क्या बन जाएगा यहाँ पे, correct answer would be C. मतलब अगर हम इन चारों में देखें, when Prabha at the loss, losing the loss, तो लोस्ट यहाँ पे बेस्ट बनेगा। When Prabha lost her vision she had to stop attending school, क्योंकि पहला फंक्शन ये हो रहा है, फिर वो इसके बदले में हो रहा है या उसके बाद में हो रहा है। ये क्वेश्चन देखेंगे सब लोग। The question comprise two words, each the each them have a certain relationship between them. तो हमें क्या करना है, followed by four lettered pair of words, select the letter lettered pair that has the same. देखो वे एक सेम रिलेशनशिप को ढूंढ रहे हैं as the original pair of the word. जैसे बुक जो है यहां पे, बुक को बच्चों कौन पढ़ता है, रीडर। बुक को कौन पढ़ता है, रीडर। तो आप बताओ इनमें से कौन सा इनमें करेक्ट बनेगा, which one must be correct among them. Okay Anuradha D आपने बताया, Ankita good morning B, Neeru B, ठीक है Neeraj, Kirti D, Anuradha B, okay Shyambir D. भाई देखो रीडर क्या करता है, वो बुक को पढ़ता है। सब बच्चे मुझे बताओ, ड्रैपर क्या क्लोथ्स को पहनता है, साफ करता है या उनको तैयार करता है? स्टूडेंट स्कूल में क्या करता है, पढ़ता है। वेंडर टी को क्या करता है, बेचता है। स्पेक्टेटर क्या करता है, खेल को सिर्फ देखता है। तो सही रिलेशनशिप कौन सी बनेगी? अगर हम इसमें देखें तो राखी क्या होना चाहिए आंसर, नेहा, अंकिता। देखो बच्चों, जैसे रीडर के लिए एक बुक है, वैसे ही स्टूडेंट के लिए एक स्कूल है। स्टूडेंट, स्कूल, रीडर, बुक। बाकी ड्रेपर क्लॉथ्स का यूज नहीं करता, दूसरों के लिए तैयार करता है। वेंडर दूसरों के लिए, स्पेक्टेटर खेल को सिर्फ एक तरफ बैठ के देखता है, है ना, वो खेलता नहीं है। तो आंसर इसमें बी बनेगा। मतलब अगर करेक्ट रिलेशनशिप इसमें लॉजिकली देखें तो that would be student and the school. क्या ये बात करेक्ट है? तो आंसर हमारा बी बन जाएगा। तो सब बच्चे ध्यान देंगे कैसे हम इस रिलेशनशिप को बनाते हैं। इस रिलेशनशिप को हम इसी बेस पे बनाते हैं।
अब आगे भी क्वेश्चन ऐसा है भाई, आप देखो एनिमल एंड जूलॉजी, जूलॉजी का मीन्स क्या है? जू, यानी कि एनिमल्स का अध्ययन, यानी कि ये उनका सब्जेक्ट है। इस सब्जेक्ट में हम क्या पढ़ते हैं? एनिमल को। तो बताओ फिलेंथ्रोपी में हम किसको पढ़ते हैं? मैन को। एंथोलॉजी में किसको पढ़ते हैं? पोएम को। है, एंथोलॉजी पोएम नहीं पढ़ते, पोएट्री में पढ़ते हैं आप। किसमें पढ़ते हैं? पोएट्री में। एंथोलॉजी तो उनका ग्रुप है पोएम का। बैक्टीरियोलॉजी में डिजीज को नहीं, बैक्टीरिया को पढ़ते हैं। फिजियोलॉजी में बॉडी को, बताओ पढ़ते हैं क्या? तो बताइए आप लोग इनमें से कौन सा हमारा करेक्ट बनेगा? मैन, सी, ओके, डी, राइट बच्चों, इसमें प्यारे बच्चों डी बनेगा। कैसे बनेगा? फिजियोलॉजी, देखो लॉजी का मीन्स है स्टडी, लॉजी, लॉजी, बॉडी का अध्ययन हम करते हैं। बैक्टीरियोलॉजी में बैक्टीरिया का, ना कि डिजीज का। एंथोलॉजी पोएम्स का कलेक्शन है, ये क्या है? कलेक्शन ऑफ पोएम्स, ऐसे बनेगा। लेकिन बच्चों जो फिलेंथ्रोपी है गलत, ये क्या होना चाहिए था? है फिलेंथ्रोपी मैन की नहीं बल्कि मैनकाइंड की होती है, मानव की नहीं बल्कि मानवता की होती है। एम आई राइट और नॉट? नहीं नहीं नहीं, मैनकाइंड का अध्ययन किया जाता है फिलेंथ्रोपी में। अगर हम देखें फिलेंथ्रोपिस्ट, मैन का एंथ्रोपोलॉजी, आ, मतलब मींस वही है लव करने वाला। फिल का, फिल का मींस यहां पे किससे है? लव से। एंथ्रोप का मींस किससे है? मानव से। तो मानव को लव करने वाली चीज को हम फिलेंथ्रोपी कहते हैं। एंथ्रोपोलॉजी बिल्कुल, अगर हम करेक्ट देखें मैन वाला तो एंथ्रोपोलॉजी बनेगा। एंथ्रोपोलॉजी मतलब कहने का ये कि इसमें हम फंस सकते हैं। तो बेस्ट जो बनेगा इसमें क्या बनेगा हमारा? It would be D, body को फिजियोलॉजी में, तो आंसर वुड बी डी। समझ में आया सब बच्चों को थोड़ा थोड़ा? इस तरह से हम इनके बीच में डिफरेंस को बना सकते हैं। अगला भी क्वेश्चन ऐसा है, इसको देखो, R U N D L A double D E R, ये सही है क्या वर्ड हमारा? ये बच्चों थोड़ा सा गलत दिख रहा है वर्ड।
आपने देखा सीढ़ी देखी, सीढ़ी लेडर देखी, इस लेडर में ये जो होते हैं ये रंग होते हैं, ये डी गलत लिखा हुआ है, आर यू एन जी, ये रंग होता है। रंग का मीन्स है ये हॉरिजॉन्टल स्टेप, ये एक रंग है। तो देखो रंग से मिलके इस तरह से क्या बनती है आपकी लेडर। तो इसी तरह से बताओ लीफलेट से, लीफलेट क्या लीफ से बनता है, ट्री क्या ट्विंग से बनता है, लैंड रोड क्या लैंड से बनता है, स्लिंगर क्या, सिंगर क्या सॉन्ग से बनता है। बनाइए, किसको आप करेक्ट मानेंगे? Which of these must be correct? All right, इसमें रिलेशन बताना है, जो रिलेशन रंग का लेडर से है वो इनमें किसका है, किससे है। तो सब बच्चे ध्यान से देखेंगे, जो ट्विग, ये ट्विग है बट ट्विंग नहीं है, twig, T W I, T W I G, twig का मीन्स होता है टहनी। तो टहनियों से जैसे ट्री बनता है, भाई अगर मैं ये कहूं ये आपका ट्री है, तो देखो छोटी-छोटी टहनियों से मिलके हर जगह पे टहनियां आपको मिलेंगी, है ना, इनसे मिलके ट्री बनता है। इसी तरह से रंग से मिलके लेडर बनती है। बाकी अगर हम देखें तो सिंगर सॉन्ग को गाता है, लैंडलॉर्ड लैंड पे कब्जा करके रखता है, लीफ फ्लैट क्या है, लीफ को से मिलके बनता है, लेकिन ट्री आपका ट्विग से बनता है। तो आंसर हमारा यहां पे बी बनेगा। स्क्रीन ब्लैक हो रही है बेटा, ब्लैक तो नहीं है, तो बिल्कुल ठीक है राखी, आप इसको चेक कर लो। अब इसमें देखो हैंड्स और ग्लोव्स, बच्चों हैंड्स जो हमारे होते हैं उस पे हम क्या पहनते हैं, हम ग्लोव्स पहनते हैं, है ना। तो बताओ क्या ऐसे ही हम शूज लेग्स पे पहनते हैं? नहीं, फुट में पहनते हैं। वाटर क्या फिश पहनती है, फीट क्या फीट में सॉक्स पहनते हैं या फॉग में बैंक पहनते हैं? बताइए कौन सा रिलेशन इनमें करेक्ट बनेगा? जैसे आप ग्लोव्स को हैंड में पहनते हैं, इनमें से किसको किसमें पहनते हैं आप? पहनने वाली कंडीशन आपको बतानी है। एग्जैक्टली बच्चों, बहुत अच्छे, ये बिल्कुल करेक्ट है भाई। जैसे हम ग्लोव्स को अपने हैंड्स में पहनते हैं, सॉक्स को हम फीट में पहनते हैं, तो आंसर हमारा क्या बन गया? सी वुड बी there. तो ये सी हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर है, राइट बच्चों।
अब देखो स्टार्स गैलेक्सी, अगर मैं कहूँ स्टार्स और गैलेक्सी, मुझे बताओ क्या रिलेशन है स्टार और गैलेक्सी में? ये, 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 ये बहुत सारे स्टार्स अगर बन जाएँ तो बच्चों ये एक गैलेक्सी बन जाती है। इसका मतलब क्या होता है? गैलेक्सी ऑफ स्टार्स होता है। इसका मतलब बच्चों गैलेक्सी क्या है? Collective noun, it is a group of stars that is called galaxy. और इसको आप कॉन्स्टिलेशन भी कहते हैं, आप इसको कॉन्स्टिलेशन भी कहते हैं। तो बताओ पेटर फैमिलीज क्या चिल्ड्रन से मिलके बनती है, गीज क्या गूज से मिलके बनता है, काउंसिल क्या मिनिस्टर से मिलके बनती है, फॉरेस्ट ट्रीज से मिलके बनता है? खुद बताओ आप इसमें। यस बच्चों, डी बनेगा एग्जैक्टली। देखो बाकी को अगर मैं देखूँ, ये गूज का प्लूरल है गीज, मिनिस्टर्स ऑफ काउंसिल होता है, सॉरी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होता है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स बनता है। लेकिन जो फॉरेस्ट है बच्चों किससे मिलके बनता है? ट्री से मिलके बनता है, ट्री से मिलके बनता है, ये बात पक्का है। लेकिन अगर मैं देखूँ इसको, एक मिनट रुको बच्चों, इसमें अगर मैं सही कहूँ तो आंसर आपका सी बनना चाहिए। पूछो क्यों? क्योंकि जो हमारी काउंसिल होती है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होती है, जबकि यहाँ पे ट्री दिया गया है तो ट्री से फॉरेस्ट नहीं बनता, ट्री से बनता है। अगर मैं इस केस को ध्यान में दूँ तो आंसर आपका सी बनेगा। मुझे बताओ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होता है या नहीं? जैसे आपने लिखा गैलेक्सी ऑफ स्टार्स, ऐसे ही काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होता है, तो करेक्ट जो बनेगा वो सी बनेगा। बोलो ये बात करेक्ट है बच्चों या फिर नहीं है? यस बिल्कुल, हाँ फॉरेस्ट में फ्लोरा फोना दोनों होता है, मतलब यहाँ पे देख के वो ठीक हो सकता है, बट वो प्लूरल की वजह से गलत हो रहा है। <coughs> तो हम उसे कैसे ठीक करेंगे? Like this. Okay, ये तो क्वेश्चंस हमारे पूरे हो गए, ये कैसे हुआ? ओके, इसमें बच्चों एक काम करते हैं, कुछ और क्वेश्चंस डाल लेते हैं। Let me take some more questions in this. Just एक मिनट का टाइम देंगे आप लोग मुझे। हम इसमें बच्चों कुछ और क्वेश्चंस ले लेते हैं क्योंकि अभी समय हमारे पास है, हम बना सकते हैं। तो एक मिनट मुझे देंगे आप लोग।
क्या आप देख पा रहे हैं क्वेश्चंस हमारे पास हैं, तो हम इन क्वेश्चंस को लेते हैं। So let us take some more questions here from <coughs> जैसे बच्चों यहाँ पे क्वेश्चन देखो आप लोग, आप इस क्वेश्चन से शुरुआत करेंगे और ध्यान से देखो ये क्वेश्चन यहाँ पे क्या है। तो जरा मुझे बताइए, अगर ऐसा क्वेश्चन आपके पास बनता है कैसे आप आंसर करेंगे? Identify the pattern of the given sentences. एक बात मैं आपको बता दूं, ये पैटर्न का मीन्स यहाँ पे क्या होता है, ये बच्चों सिंटैक्स से होता है। किससे होता है? Basically syntax. Syntax का मीन्स क्या होता है? Subject plus verb plus object का एक सीक्वेंस। मतलब कि जब हम एक सेंटेंस बनाते हैं तो हमारा सीक्वेंस क्या बनता है? Subject plus verb plus object. लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि उसमें सिर्फ यही तीन चीजें हैं भाई, वहां पे कॉम्प्लीमेंट भी हो सकता है, वहां पे ऑब्जेक्ट का कॉम्प्लीमेंट भी हो सकता है, वहां पे ऑब्जेक्ट के बाद में रिलेटिव प्रोनाउन तक हो सकता है। तो वे सब चीजें हमें देखनी है। अब अगर इस सेंटेंस को ध्यान से देखें तो इसमें बताना है S V C A, S V O C, S V A C और एस वी सी ओ, यानी कि इट यहाँ पे सब्जेक्ट है, विल यहाँ पे वर्ब है, तो आगे का बताओ इसमें क्या क्या बनेगा, कौन सा हमारा करेक्ट होना चाहिए। Which one would, uh, must be correct here? It will turn cloudy tomorrow. तो देखो इसमें, अ, जो आंसर हमारे पास है वो आंसर बनेगा क्लाउडी, ए ही बन रहा है जिसमें सब्जेक्ट है, वर्ब है, और ये जो आगे बना है it will turn cloudy tomorrow, ये बच्चों हमारा आगे कॉम्प्लीमेंट है।
है ना, कॉम्प्लीमेंट्री पार्ट है, क्योंकि जब हम कहते हैं इट विल टर्न क्लाउडी, ये बेसिकली क्या है, क्लाउडी टुमारो, ये दोनों ही एडवर्ब हैं। ये कैसा वर्क करेंगे, एडवर्ब का। क्लाउडी भी एडवर्ब है, टुमारो भी एडवर्ब है। टुमारो किसका बनेगा, टाइम का। क्लाउडी किसका बनेगा, मैनर का। और आपको पता है कि जब हमारे पास एडवर्ब एक से ज्यादा आते हैं तो वो हमेशा एमपीटी के केस में आते हैं, यानी सबसे पहले कौन सा आएगा, मैनर का, फिर कौन सा आएगा, प्लेस का, और फिर किसका आएगा, टाइम का। तो टाइम वाला सबसे बाद में ये बन गया, फिर हमारा प्लेस यहां है ही नहीं, मैनर का बन गया। तो it will turn cloudy tomorrow. <coughs> Getting everyone? तो ऐसे आप इसको कर सकते हैं, बट आई डोंट थिंक कि ये क्वेश्चंस आपके लिए बहुत फ्रूटफुल हैं। हम इन क्वेश्चंस को स्किप करते हैं और इससे आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन आपके लिए बिल्कुल फिट है। देखो सेंटेंस क्या है, are you willing to volunteer, are you willing to volunteer. ये कहता है इसमें the underlined parts is is an example. Underlined part मैं आपको बता देता हूं इसमें क्या है। ये जो पार्ट है यहां पे विलिंग टू वॉलंटियर, तो ये पार्ट इसमें क्या बनेगा, वर्ब फ्रेज है, नाउन फ्रेज है, एडजेक्टिव फ्रेज है, या फिर बच्चों रिप्रेजेंटेशनल प्रपोजिशनल फ्रेज है। आंसर करें सब लोग। शशि, राखी, आदियोगी, रबीश, अरविंद, सभी बच्चे बताएं आंसर हमारा यहां पे क्या होना चाहिए। ओके ठीक है, बहुत अच्छे बच्चे इसमें आंसर कर रहे हैं, कुछ नाउन फ्रेज कह रहे हैं, कुछ एडजेक्टिव फ्रेज कह रहे हैं। अब मैं थोड़ा सा आपको यहां पे समझा देता हूं, देखो जरा ध्यान से बच्चों। पहली बात तो आपकी फ्रेज की देखते हैं कि फ्रेज हमारी होती क्या है। तो फ्रेज का मतलब होता है combination of more than one word, combination of more than one word. बच्चों एक से ज्यादा वर्ड होते हैं, लेकिन ये हमेशा कैसा मीनिंग देता है, अधूरा, इनकम्प्लीट मीनिंग, इनकम्प्लीट मीनिंग, ठीक है जी। और ये अक्सर सेंटेंस का पार्ट होगा, सेंटेंस का पार्ट बनेगा। जैसे अगर मैं कहूं आपको कि you are in the class, तो देखो you subject है, आर वर्ब है, और ये जो पार्ट है इन द क्लास ये आपकी फ्रेज है। लेकिन आप मुझे बताओ ये फ्रेज है कैसी, ये हमारी फ्रेज बच्चों कैसी है?
मतलब मेरे कहने का, जैसे यहाँ पे पूछा उसने वर्ब फ्रेज है, नाउन फ्रेज है, एडजेक्टिव फ्रेज है, तो ये फ्रेज हमारी कैसी कहलाएगी? देखो इसका आंसर कैसे निकालेंगे। मैंने कहा you are in the class, question बना वेयर आर यू। हम इसका क्या क्वेश्चन बनाएँगे? वेयर आर यू। तो भाई वेयर का आंसर अगर आएगा तो बन गया इन द क्लास, तो क्या बनी ये? एडवर्ब। ये क्या बनी हमारी? एडवर्ब, एडवर्ब फ्रेज बनी, बिल्कुल सही है अनुराधा, करेक्ट, शाम। तो ये हमारी एडवर्ब फ्रेज बनी। अब बच्चों हम इस पे आते हैं, मतलब कहने का ये है कि अगर वो वोट का आंसर देगी तो बनेगी नाउन फ्रेज, अगर वो विच का आंसर देगी या what kind of का आंसर देगी बनेगी एडजेक्टिव फ्रेज, और अगर वो वेयर का, वाई का, आ, वेन का आंसर दे तो वो बनेगी एडवर्ब फ्रेज, है ना। और यही बात क्लॉज पे भी लागू होती है, क्लॉज भी बनेगी। तो अब हम इस पे आते हैं, अब हमें समझ में आ गया भाई हम कैसे निकालेंगे। तो देखो जरा, are you willing to volunteer, तो क्वेश्चन बना what are you willing to, क्या बनने के मतलब क्या करना चाहते हो, क्या बनना चाहते हो, क्या काहे की इच्छा है, तो विलिंग टू वॉलंटियर। तो बच्चों क्या बन गया? नाउन फ्रेज। ये हमारा वोट का आंसर देगा। क्या इस बात को समझ में आ रहा है सब बच्चों को? इज इट ऑल राइट? भाई ऐसे करके हम उसका आंसर निकाल सकते हैं। अब देखो इसके बाद में फिर और क्वेश्चंस हमारे बनेंगे कुछ इसी तरह के, लाइक दिस। आप देखो यहां पे, it did not seem possible that he could be mistaken, the underline clause is an example. बच्चों अंडरलाइन पार्ट में सेंटेंस में आपको देख के बताता हूं, that he could be mistaken, ये वाला part, that he could be mistaken, बताओ ये अंडरलाइन पार्ट कौन सा क्लॉज है? अब ध्यान से देखो, क्लॉज में बस एक ही चीज का डिफरेंस बनेगा कि यहां पे सब्जेक्ट और वर्ब दोनों होंगे। इसमें पीछे वाले में बच्चों क्या था, इसमें या तो सब्जेक्ट होगा यानी नाउन होगा या फिर बच्चों वर्ब, एक चीज होगी। जैसे यहां पे इन द क्लास, इसमें बस ये वर्ब है, ये नाउन है और कुछ भी नहीं है। लेकिन यहां पे क्या होगा, इसमें सब कुछ होगा लेकिन फिर भी ये अधूरा मीनिंग देगी। जैसे that he could be mistaken, कि वो मिस्टेकन किया जा सकता है, वर्ब भी है सब्जेक्ट भी है, लेकिन अधूरा मीनिंग सेंटेंस में मिलकर पूरा कर रहा है। तो कैसी क्लोज बनेगी बताओ, ये किसका आंसर दे रही है? ये हमारी क्लॉज बच्चों किसका आंसर दे रही है?
बहुत अच्छे, कुछ बच्चों ने नाउन क्लॉज बताया भी है। अब देखो इसका आंसर निकालते हैं, करेक्ट बात है, बहुत अच्छे। It did not seem possible, तो मैंने कहा कि व्हाट, क्या चीज है वो जो पॉसिबल नहीं दिखती है, तो वो पॉसिबल नहीं दिखती वो है that he could be mistaken, कि उसे गलत समझाया जा सकता है। तो ये व्हाट का आंसर है, तो सीधी सी बात क्या, नाउन क्लॉज बन गया। पिछले वाले में नाउन फ्रेज था भाई, इसमें क्या था आपका नाउन फ्रेज, क्योंकि विलिंग टू वॉलंटियर, लेकिन यहां पे क्या है, ये सब्जेक्ट वर्ब दोनों लेके एक क्लॉज बना रहा है, और ये क्लॉज भी कैसी है, सबॉर्डिनेट क्लॉज, सबॉर्डिनेट क्लॉज। और सबॉर्डिनेट क्लॉज तीन तरह की होती हैं, adverb clause, noun clause, adjective clause. ये वर्ब क्लॉज कुछ नहीं होती। अगले पे देखो आप लोग, ये कहता है which one of the following has an adjective clause, इनमें से किसमें एडजेक्टिव क्लॉज है? तो बच्चों बताओ, देखो इसमें कौन कौन सी clause, the books that are on the table on the shelf, we stood up as the teacher entered, the room is so small that I can not live, when he will get back is uncertain. तो कौन सा इनमें से एडजेक्टिव फ्रेज, अ, क्लॉज बनेगा, ये आपको बताना है। ऑल राइट, बताइए बच्चों हमारा आंसर यहां पे क्या बनेगा, what should be the answer. ठीक है जी, बी, ए। अच्छा देखो जरा ध्यान से, एडजेक्टिव क्लॉज के लिए सबसे बड़ी बात क्या होती है, अगर मैं कहूं the books, वे किताबें, that are on the shelf are old, वे किताबें जो, जो शेल्फ में हैं, आ रही है बात समझ में? तो ये जो बच्चों है यहाँ पे that are on the shelf पे किसकी विशेषता बता रही है, बुक्स की। आगे मैं कहूं we stood up as the teacher entered, है ना, ये एक के बाद दूसरी सीक्वेंस को, room is so small that I can not live, मतलब रूम इतना छोटा है कि मैं इसमें रह नहीं सकता, तो रहने का कारण बता रहा है। When he will get back is uncertain, है ना, ये किसको बता रहा है, what is uncertain, noun को बता रहा है। ये नाउन क्लोज है, ये एडवर्ब क्लोज है, और ये बच्चों ये भी एडवर्ब है। लेकिन ये क्या है आपकी एडजेक्टिव क्लोज, इसके लिए एक नाउन होना जरूरी है जिसकी ये विशेषता बताए। क्वेश्चन बना which book, देखो मैंने आपको यहां पे बताया था कि भाई इसमें हम किसका क्वेश्चन बनाएंगे, हम इसमें विच का क्वेश्चन बनाएंगे।
एडजेक्टिव क्लॉज में आप विच का क्वेश्चन बनाएँगे। कैसे बनाया आपने विच का क्वेश्चन? आपने बनाया the books that are on the shelf are old, तो आपने पूछा which books, which books are old, तो कौन सी वाली बुक? वो जो सेल्फ पे है। तो ये आपका एडजेक्टिव क्लॉज बनाएगा। क्या सब बच्चों को समझ में आया? इसमें आपको थोड़ा-थोड़ा वर्क करना पड़ सकता है, लेकिन बच्चों ये डीएसएसबी से लेके यूपी टीजीटी PGT से लेके आपके केवीएस एनबीएस सभी जगह आएगा, ये 100% है, तो ये उनमें आता ही आता है। अगले क्वेश्चन को देखो सब बच्चे, क्वेश्चन देखो, when you go to sleep I am going to watch the game. When you go to sleep I am going to watch the game. अब इसमें अंडरलाइंड वर्ड को पूछा है, ये बच्चों क्या है, ये आपको बताना है। तो आंसर करें सब लोग, व्हाट शुड बी दिस, ये हमारा क्या होना चाहिए। 13 का सी आप बता रहे हैं adverb clause, okay very good. बाकी बच्चे बताएँ, आंसर करें। चलो बहुत अच्छे, वेरी गुड। देखो अब क्वेश्चन बना, आपने बहुत सही किया काफी हद तक। When you go to sleep I am going to watch the game, तो क्वेश्चन बना, मतलब ये बना यहाँ पे I am going to watch the game, तो गेम खेलने कब जा रहे हो? तो कब जा रहा हूँ? When you go to sleep, जब तुम सोने जाओगे। तो मैं जाऊँगा जब तुम सोने, ये कैसी है हमारी सबऑर्डिनेट क्लॉज, और ये बच्चों किसका आंसर दी? व्हेन का। तो ये क्या बनेगी? एडवर्ब क्लॉज बनेगी। हमने आपको बताया था व्हेन का, वेयर का, वाई का आंसर देने वाले सारे के सारे एडवर्ब, अ, एडवर्ब क्लॉज बनाते हैं। जी बच्चों बहुत अच्छे। अगले पे देखो, which one of the following constant symbols is used in the phonetic transcription of the vision की जरूरत नहीं है, क्वेश्चन आपके लिए नहीं है, ये भी अलग है। बाकी अगर चाहो तो आप इसको समझ जरूर लें, है ना। जैसे यहाँ पे बच्चों ये लिखा है सिट, तो बताओ इसमें क्या आएगा। थोड़ा सा इसको देखो, इसमें छोटी ई है, बस आपको इतना बताना है छोटी ई वाला जो सिंबल है वो कौन सा होता है इनमें से, ये वाला या ये वाला। देखते हैं कौन बच्चा जवाब देता है। इनमें से छोटे वाला होता ही कौन सा है। वैसे इसके ऊपर यहाँ पे ऐसे लग के आता है, ये होना चाहिए जहाँ तक मुझे याद है, है ना। ट्रांसक्रिप्शन में हम इसको देखते हैं तो ये बी होना चाहिए, बट ऊपर बिंदी उस पर होगी।
A man is being questioned by the police. Underline part इसमें क्या है एक बार देखते हैं। Being question is being questioned, ये वाला पार्ट अंडरलाइंड है, is being questioned. A man is being questioned by police. कहता है अंडरलाइन पार्ट सेंटेंस में किसका एग्जांपल है, एडवर्ब फ्रेज का, एडजेक्टिव, वर्ब या फिर नाउन फ्रेज का। बताइए बच्चों, ये फ्रेज है इज बीइंग क्वेश्चन्ड। ओके ठीक है नीरज, ए बड़ी है, बिल्कुल ठीक है अनुराधा जी। सबसे पहली बात तो है, ध्यान से देखो ये फ्रेज है। मैं कहूँ अ मैन, आपको पता है अ मैन का मतलब है सब्जेक्ट है, फिर बच्चों क्या आएगी वर्ब, है ना, फिर क्या आएगा by the police object, correct. तो ये वर्ब ही तो हुई आपकी, is being questioned, verb verb verb, इसका मतलब ये वर्ब फ्रेज है। ये बच्चों आपकी वर्ब फ्रेज बनेगी, राइट और नॉट राइट। ये हमारी प्यारे बच्चों वर्ब फ्रेज बनेगी, क्योंकि ये सिर्फ वर्ब का ही जोड़ बना रही है वहाँ पे और कुछ है ही नहीं। अगले क्वेश्चन को देखो, join the given sentence using present participle. आपको इसमें प्रेजेंट पार्टिसिपल का यूज करना है, राइट। जैसे she finished the work, she went home. तो देखो प्रेजेंट पार्टिसिपल की दो चीजें बड़ी खासियत होती हैं। अगर मैं बच्चों V one plus I N G को नाउन बना के रखूँ तो तब तो ये होता है जीरंड, और अगर मैं V one plus I N G को दो चीजें करवाऊं, या तो मैं उसे एडजेक्टिव बनाऊँ या फिर मैं उसे कॉन्टिन्यूस बनाऊँ, है ना, सेंटेंस में, तब वो प्रेजेंट पार्टिसिपल की तरह से आता है। तब वो कैसे आता है, प्रेजेंट पार्टिसिपल की तरह से, तब वो बच्चों प्रेजेंट पार्टिसिपल बनेगा। तो बताओ आप लोग, she went home as soon as she finished the work. She finished the work and went home. Having finished the work, आपको पता है हैविंग प्लस फिनिश्ड है, प्रेजेंट पार्टिसिपल तो इसमें किसी में भी नहीं है। ये कैसा बन गया क्वेश्चन?
बच्चों देखो क्वेश्चन गलत है, यहां प्रेजेंट नहीं परफेक्ट पार्टिसिपल कह रहा है, पक्की बात है परफेक्ट पार्टिसिपल। मैं आपको बता दूं हैविंग प्लस वी थ्री, जब भी आपकी कहानी ऐसे बनती है, अगर आंसर उसने ये दिया है या हमें समझ में आ रहा है, तो हैविंग प्लस वी थ्री हमेशा परफेक्ट पार्टिसिपल होता है। इसमें क्या होता है, हैविंग प्लस वी थ्री से हम एक वर्क बताते हैं और वो वर्क जो पहले होता है फर्स्ट एक्शन, और उसके बाद जो होता है वो पास्ट इंडेफिनिट से बताते हैं और वो क्या होता है सेकंड एक्शन। तो अगर हम इस क्वेश्चन को देखें तो हाँ बिल्कुल कीर्ति, एग्जैक्टली अनुराधा करेक्ट बात है। तो ये बच्चों परफेक्ट पार्टिसिपल बनेगा, करेक्ट। तो आंसर क्वेश्चन है join the given sentence using perfect participle. अब आपका आंसर है, क्योंकि इसमें प्रेजेंट पार्टिसिपल तो कहीं है ही नहीं, बाकी प्रेजेंट पार्टिसिपल ये फंक्शन बनाएगा, यानी अगर मैं इसको बनाऊं तो इसका आंसर बच्चों ये बनेगा, देख लो आप फिर सी का आंसर देखो कि finishing, finishing the work she went home, ठीक है जी, finishing the work she went home, या फिर she went home after finishing the work, ये कहानी बनेगी। तो तब हम इसे प्रेजेंट पा-, लेकिन आफ्टर फिनिशिंग भी नहीं आएगा, यही बनेगा बस। तो ऐसे करके हम उसको ठीक कर सकते हैं। हाँ क्वेश्चन वाले गलत है, आंसर सही है, मतलब वो छाप देते हैं अपना कुछ का कुछ, लेकिन हमें समझ में आ जाता है जब हम उसको ध्यान से देखते हैं। Join the sentence using an infinitive. अब इसको इन्फिनेटिव को देखो बच्चों, इससे पता चल जाएगा। इन्फिनेटिव आपको पता है होता है टू प्लस वी वन, जैसे to go, to read, to sleep. He heard the good news, he was happy. बताओ बच्चों इसमें क्या बनाओगे आप? तो देखो मैंने आपको बता दिया टू प्लस वी वन इसमें आना ही चाहिए, क्योंकि इन्फिनेटिव होता ही टू प्लस वी वन है। He heard the news and was happy, hearing the, अब देख लो ना इसको, ये देखो प्यारे बच्चों, hearing the good news he was happy, ये आपका finishing the work she went, ये वाली बात तो है, ये प्रेजेंट पार्टिसिपल का है क्वेश्चन, ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है 100%। He was happy to hear the news, या फिर he heard the news, good news happily, बोलो क्या आएगा? बिल्कुल बहुत अच्छे बच्चों, ये सी बनेगा, क्योंकि ही वॉज हैप्पी, क्यों हैप्पी था? टू हियर द न्यूज, बन गया हमारा इन्फिनेटिव यहां पे आएगा। तो ये चीजें हमें ध्यान रखनी होंगी, हम उन्हें करेक्टली आंसर कर सकते हैं। अब देखो बच्चों, आई डिसलाइक हर, इसको नेगेटिव में बनाना है आपको। अगर हम क्वेश्चन को देखें आई डिसलाइक हर, <clears throat> इसे आपको नेगेटिव में बनाना है, ट्रांसफॉर्मेशन भी आते हैं, चेंज करने के लिए भी आते हैं, तो कैसे करोगे? I don't her, I like her not, she doesn't like me, I doesn't like her. क्या बनाएँगे बताओ बच्चों? इसमें एक चीज आनी चाहिए ऊपर वाले में, I don't like हर। तो बताओ आई डिसलाइक हर को कैसे बनाएँगे आप, नेगेटिव कैसे बनाएँगे? चारों में से क्या ए आंसर करेंगे बिल्कुल, लेकिन कब करेंगे? जब हम ऐसे बनाएँगे आई डिसलाइक हर, इस डिसलाइक को आपने नेगेटिव में बदला डोंट लाइक, डिसलाइक यानी डोंट लाइक, आंसर हमारा हो गया, क्योंकि शी के साथ में लगता है और यहाँ पे सब्जेक्ट आई है, डजेंट कभी नहीं लगेगा। आई लाइक हर नोट ये कोई बात ही नहीं है, है ना। नोट हमेशा किसके पहले आता है? नोट बच्चों हेल्पिंग वर्ब के पहले आता है, हेल्पिंग वर्ब, क्योंकि नोट क्या है, ये एक निगेशन का एडवर्ब है, एडवर्ब ऑफ निगेशन। तो नोट हमेशा, जैसे ही इज नॉट गोइंग, नहीं नहीं, हेल्पिंग वर्ब के बाद ऐसे लिखेंगे, इज नॉट गोइंग, इज के बाद, तो यही कंडीशन बनेगी, बाद में ही नहीं, बाद में तो मेन वर्ब बनती है, ये कंडीशन हम बना के चलेंगे। आज का लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, nothing succeeds like success, interrogative बनाना है, तो बच्चों क्या बनाओगे इसका interrogation? Nothing succeeds like success, does everything succeed like success, does something succeed like success, does anything succeed like success, या फिर do all things succeed like success. सबको पता है नथिंग सक्सीड्स, ये बच्चों V one plus S E S यानी कि डू डज में आ रही है, इसका मतलब इसमें से डज बाहर निकालेंगे। 20 का सी एग्जैक्टली बच्चों ये बन जाएगा डज एनीथिंग। आपको पता है कि नथिंग जो है वो एनीथिंग, एनीथिंग आता ही किसमें, इंटेरोगेटिव में या फिर नेगेटिव में, तो does anything succeed like success, interrogative बना रहा है उसको, तो हमारा आंसर यहां पे सी बनेगा। करेक्ट बच्चों जी, बहुत अच्छी। तो होप सो कि ये सब बच्चों के लिए बहुत फ्रूटफुल है, आप क्वेश्चंस को समझ रहे हैं, उनके आंसर्स कर रहे हैं, एक, अ, एक्सरसाइज की तरह से आपके लिए, प्रैक्टिस की तरह से आपके लिए है। तो चलो बच्चों आज इतनी प्रैक्टिस करते हैं, कल फिर प्रैक्टिस में मिलेंगे। Thank you so much for being with me. और मैं बता दूं क्लास बच्चों की टेन ओ क्लॉक से है आज भी, जो करियर वाली क्लास है आपकी वो 10 बजे से होगी, तो 10 बजे से सभी बच्चे अपनी क्लास में पहुंच जाएं। थैंक यू सो मच बच्चों, हैव अ ग्रेट टाइम, बाय बाय। अच्छा नोटिफिकेशन बेटा आना चाहिए जया, ऐसा तो नहीं होगा, आप उसे सब्सक्राइब करके देखो, अदरवाइज तो वो सब बच्चों के पास पहुंच रहा है, ऐसा होना नहीं चाहिए।
नहीं नहीं बेटा, जिन बच्चों के एडमिशन है उनके लिए है, ये पुराना बैच चल रहा है। अच्छा, सब्सक्राइब किया है, ओके चलो मैं देखता हूँ आज ऐसा कैसे हुआ कि नोटिफिकेशन नहीं आया। I would check it.